इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bhartiya Nyaya Sanhita के सेक्शन 78 के बारे में। ये स्टॉकिंग की बात करता है। अक्सर महिलाओं को तंग करने की मंशा से या फिर उन पर बुरी नज़र रखने वाले लोग उनको स्टॉक करते हैं और बीएनएस का सेक्शन 78 में स्टॉकिंग को एक गंभीर क्राइम माना गया है। इसके लिए पनिशमेंट का भी प्रोविज़न किया गया है। इस सेक्शन में दो तरह के कामों को पनिशेबल ऑफेंस बनाया गया है कि किस तरह के दो काम होंगे जो कि स्टॉकिंग के अंतर्गत आएंगे और उसमें सजा दी जा सकेगी। पहला है कि अगर कोई व्यक्ति किसी महिला का पीछा करता है, उसके मना करने के बावजूद उस महिला से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है या फिर बार-बार किसी जगह पर महिला को रोकता है या स्टॉक करता है, तो इसे स्टॉकिंग माना जाएगा। दूसरा ये कि अगर कोई व्यक्ति महिला को इंटरनेट के ज़रिए से, ईमेल के ज़रिए से या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक ज़रिए से उस महिला को स्टॉक करता है, तो ये माना जाएगा कि उस व्यक्ति ने इस सेक्शन का क्राइम किया है। कुछ सर्कमस्टेंसेस या फिर कुछ कंडीशन ऐसी हो सकती हैं जहां पर ऐसा करना जस्टिफाइड होगा, यानी कि उसे क्राइम नहीं माना जाएगा। तो वो कंडीशन ये होगी कि अगर ये पीछा करना किसी अपराध को रोकने के लिए किया जा रहा था, उस स्टॉक करने वाले व्यक्ति को स्टेट की तरफ से अपॉइंट किया गया था कि वो ऐसा करे, तो ये क्राइम नहीं माना जाएगा। या फिर ऐसा काम करना कानून की नज़रों में सही था और ज़रूरी था, तब भी ये जस्टिफाइड होगा, उस व्यक्ति को सज़ा नहीं दी जा सकेगी। तो आइए इसमें पनिशमेंट की बात करते हैं। अगर कोई व्यक्ति फर्स्ट टाइम स्टॉकिंग का क्राइम करते हुए पाया जाता है तो उसे 3 साल की पनिशमेंट दी जाएगी, प्लस उस पर फाइन भी लगाया जाएगा। लेकिन अगर वही व्यक्ति सेकंड टाइम भी इसी तरह का क्राइम करते हुए पाया जाता है तो उस व्यक्ति को 5 साल तक की सज़ा दी जा सकेगी, प्लस उस पर फाइन भी लगाया जाएगा। तो इस तरह से बीएनएस का सेक्शन 78 स्टॉकिंग को एक पनिशेबल ऑफेंस बनाता है। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।